तो यह हमारा खाना लग चुका है और देखी क्या क्या है इसमें लिमिटेड थाली में यह मिला हमको छोले बटूरे है एक रोटी है और यह दाल है और पापड़ी है और इसे काफी सारे सलाथ भी दिये हुए है तो कुछी सरी के से हमारी हली स्वालो गाईस कैसे हैं आप और अभी हमारी जर्णी चल रही है और भी मैंने वीडियो डाले हुए है तो इस्टेशन पर रुके हुए थे स्टेशन के बाद हम लोग जो है फोटल रुम में आएं और यहां आने के बाद जो चीजें थी नाना वगेरा है सारा चीज हो गया और पुरा रेडी हो चुके हैं अभी तो कुछ ही सरीके का यह जो है रूम है जैसा कि आपको दीख रहा होगा और कुछ चोटी जगह है ज्यादा कुछ बड़ी नहीं है यह चोटा ही रूम लिए क्योंकि दो भाई है तो दुनों के लिए यह काफी है और अभी जो है मंदीर के लिए निकलेंगे मतलब घूमने क लिए और मेरे ख्याल से जहां तक लोग बता रहे थी कि अभी जो द्वारी का दिस जो मंदीर का जो कपाट है वो बंद रहता है तो फिर आल ऐसे घूम के आना है और दूसरी चीज जो है नास्तानी के सुवेरे से तो कुछ खाना हो गया अभी खा के आना है तो यह सारी ची लिए रूम मिला हुआ काफी अच्छा रूम है और छोटा रूम है तो इसमें हमारा आज नाइट तक का है सुभेरे तक का हमको रूखना है कल फिर यहां से निकलना है तो अभी तो सारी चीजे हो चुकी है तैयारी वगएरा सब चीज हो चुका है हमारा तो थोड़ा पिर कैसा है कैसा नया जगा है तो कैसा होने वाला है और गूमने में मेरे ख्याल से बहुत मजा आने वाला है तो चलते हैं और कुछ-कुछ चीजे में आपको दिखाते रहूंगा कि यह पिस्टान है थाधिए पिस्टाना के तो पिस्टाना की तो अ को इच है गयांग अब टोपी चाहिए तो अभी ये बाहर का नजारा है जैसा कि आप देख पा रहे होंगे और ये मेरे खाल से है थर्ड फ्लोर में है हम लोग और बाहर में कुछ छीज तरीके ये चीजे काफि सुन्दर ना जा रहा है यहां का और काफिशाफ सुत्रा आपको देखने को मिले गया सामने मंदिर आपको दीख रही होगी तो कुछ चीज तरीके से आफ आगे हम लोग नीचे जाएंगे नी कुमने को मिलेंगी को अब देखो यह अभी हमारा नास्ता खाना आया हुए है काफी सारे चीजे हैं तो इतना सारा भी खाना आया हुआ है और काफी तो भूख लगी रही है तो अभी यह आना खाना उसके बाद जो है घूमने के लिए निकलना है अभी जो मेन मंदीर का जो कपाट है द्वार वो बंध है उनके वाज़ा से अभी नास्ता करने के बाद ही जाना है तो यह हमारा खाना लग चुक है और देखी क्या क्या है इसमें अल्लिमिटेड थाली में यह मिला है हमको छोले बटूरे है एक रोटी है और यह दाल है और पापड़ी है और इसे काफी सारे जो है सलाथ अभी दिये हुए है तो पुछी सरी के से जो है तुमारी हली इसमें क्या दिये है एक लोटा भर के पता नहीं है unknown वल्ग कर दो या हृृ। कर भाँ रब 도jak इंट है तुह कर बाँ़ कि तो अभी हम लोग आए हुए हैं यहां पे बीच पे और मंदीर का जो है कपाट भी बंद है तो सोचे कि यहां भूम लेते हैं और यहां भी काफी अच्छा ना जा रहा है जैसे कि देखर हो यह जो है अरभ महासागर जो है यहीं से मतलब जो है जुरी हुई है और इसी का हिस्वाइज है यहां आप सी देख रहे हो जो किनारा बोलते हैं जिसको किनारा कापी ज्यादा लोग मस्तिक कर रहे हैं अब Julius देखने तो काफी अच्छा लग रहा है और अभी काफी दूप भी है दोपार का टाइम है तो इसके वज़ाए से पुड़ा साया गुमने में दिक्कत हो रहा है और सामने एक अच्छा बहुत खुब्सूरत नाजारा है जिसको देखने के लिए जा रहे हैं लहरों की जो है बहुत क्या बोले हैं अभी मैं देखने से तो ऐसे कुछ नहीं बोल पा रहा हूं और वीडियो में मैं आपको सामने दिखाने वाला हूं सो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे तो यह सामने है एक एक रेलिंग बनी हुई है उपर चलने के लिए और यही जो लहरे ऊठ रही है उसी को देखने के लिए भी आगे जा रहे हैं और इधर आपको दिखाता हूं तो यह उनी का एक पार्ट है जो कि इधर किनारे पर यह सारी चीजे हो रही है बोटिंग बगरा और यह जूला जो आपको सामने जो है देखने को मिलेगा और लगरे आप देख पा रहे होंगे इसका तो मेरे ख्याल से आंकलन करना मुस्की लेकि कितना यह ताकतवर होगा और इनकी उचाल आप देखो इतनी उपर उपर तक यह उचल रही है और मैं तो देखके दंग रह गया हूं क्योंकि मैं कभी ऐसा चीजे देखा नहीं था और मेरा भी यह फर्स टाइम है हुआ कि अधो जैसे जैसे करीब जाते जा रहे हैं तोड़ा थोड़ा और यह भायानक दिखते जा रहा है कि आइख अगर कि आँए आँ है आए कि आपको कि आपको कि आपको कि आपको कि आपको कि देख पा रहे होंगे आप कितनी ज्यादा जो है लेरे ऊट रही है और यह जहां तक आपकी नजर जाएंगी वहां तक की लहरे अभी देखने को मिलेगी आपको और यह एक तट है पत्थर वगएरा लगी हुई है इधर से आपको मंदीर वगएरा दिखेंगी और लहरे देखेंगे आप तो इधर भी आपको कुछ चीजे नजर नहीं आने वाल और यहां तक नजर जाएं तो तो कुछ इस तरीके की चीजे हैं यहां और इधर आप उचाल आप देखेंगे तो बहुत उची उची उचाले आ रही है पानी की कर्षा नहीं झाले झाले बहुत उचाले आपको को की ऑफ जची उचाले लाएं तो के लेर वाले को अजर को बहुत नहीं है